हेलो स्टूडेंट वैलकम तुमाई चैनल आज मैं आपके साथ साइंस का कुछ महत्पोण प्रस्ण बताने वाला हूँ जो आपके बोर्ड अग्जाम में ज़रूर आएगा और अब्जेक्टिव कुस्चन्स भी देखेंगे एंड अतलग उत्रिय प्रस्ण भी कई सारे देख करने वाले हैं यहां आप लुग देख सकते हो कई सारे परस्ण है देख सकते हो एंड हम लोग यह नुबर्कल स HP देखेंगे देख सकते हो नुमिरकल और भी बहुत सारे प्रस्ण है उन्स bur aus लाइक कर देना चानल पना है हो सक्षर्च्ण 18HH को आपको ठयान से चीकि मैं होटा है ठीक है । जीरो से लेकर यहां 0 रहेगा यहां च olan रहेगा और बीचे में 7 है अगर आपको पता होगा अमकि इधर की उर होता है चारी को चयाण इधर की उर तो आम्ली विलेण का पियर्ट और होता है वो 7 से कम होता है आपके पास अप्सिंग wakes 10ANE से रहेगह आप यादएजना 7 से कम जो होता है वो अमलिये विलेन का पीज़मान होता है कोई विए अगर अमलिये विलेन है तो उसका पीज़मान 7 से कम ही होगा rande Question 2 क्या लिखा हुआ है किний Acetic Amalakayupac Name क्या होता है सबस्पहले आपको पता होना चाहिए iupac name लिखते समय जो IUPAC name लिखा हुआ है, इसके सामने लिखा हुआ है IUPAC name लेकिन इसका आपको सबसे पहले समूह पता होना जाए किस समूह से है तो aesthetic अमले जो है वो carboxylik समूह का होता है और उसमें OIC जोड़ा जाता है और इसका जो सूत रोता है CS3COOH यानी की दो carbon होते है इसका जो नाम होगा math eth और दो carbon को eth कहते हैं और eth noic अमलो हो जाएगा ठीक है, चार options हैं लेकिन चारो options में आपका eth noic अमल सही है क्या हो, क्योंकि अगर मैंने आपको IPC name लिखना बताया है नहीं वीडियो देखा है तो आप अपको सदेख सरते हो आप लोगों को मैंने पढ़ा दिया है IPC name अच्छे से आप लोग देख लेना योगी बहुत जारा important है वो वीडियो और आपका कुछ नंबर तो पक्का करा ही देगा तो ये दो important तीसरा देखो तीसरा important question की पादपों में वायू प्रदूशन कम करने वाली प्रक्रिया है यानि की कोई भी पादप है पादप में जो वायू प्रदूशन होता है वायू प्रदूशन उसे कम करने वाली प्रक्रिया है A. सोसन V. प्रकास संसलेशन C. वासपुर्थ स्तरजन D. प्रोटीन संसलेशन तो अगर आपको पता हो तो अच्छी बात है तो भी कोई दिक्कर नहीं, कोई भी पादप है, पादप में आपका वायू प्रदूशन कम करने के प्रिक्रिया है, वो है प्रकास संसलेशन, कौन सा है, प्रकास संसलेशन जो है, वो पादप में वायू प्रदूशन कम करता है, ठीक है, तो बहुत जादा इंपोर्टन्ट है अगर आप ध्यान से समझोगे तो सब कुस समझ में आ जाएगा यहाँ चौटा नेफा कुश्चन थेक है čौटा निसेचन के बा। नीसेचन जिसे महें क्या होता है का गाना सा भाग फल में बजल जाता है विजान्ड and वर्तिका वर्तिका कई सारे भाग होते हैं लेकिन यहां मेल क्या है कि जो होता है उसके बाद पुष्प का कौन सा भाग फल में बदल जाता है तो यहां लिखा हुआ ए पुंकेशर अब आप लोग सोचेंगे कौन सा बदल जाता है तो वो आप लोग याद रखना अंडा से जो है ये बदल जाता है ठीक है अंडा से किसमें बदल जाता है फल में बदल जाता है ठीक है याद रहेगा अच्छी बात है अगर आपको याद रहे क्योंकि बहुत जादा important question है यहा पूरा प्रयोग किया था और अगर आपने अदो अनुवान सिखते हैं जोग जामते होंगी आinação सीमर अंगूर अब अब आप नहीं जानते हूँ तो धुमम्ठर पर अपना प्रयोग क्या था और आप लोग watching outros प्रावTalk Eagles की मरकिस्व unified नाम क्या होता है जल्दी से comment box में में आप लोग है́उच्छ कुछ उच्छन सभिक 누ardı का reflect दिना है कि मित्लिक मेंतान का व्याधिनिक नाम क्या डी किया जाता इसमें आपका एक प्दार्थ है जिसे लेंस बनाने में प्रियोग तो裡 किया ही जाता अब आप लोग समझना लेंस बनाने में कहीं न कहीं हम लोग जल का भी प्रियोग करते हैं तो यह we मांज़इंइन रहा है ह् प्लास्टिक प्रियोग स्टल नहीं होग होग करेंगे तो हमें और से पाल नहीं दिखाई देगा और थोड़ा और भी कमीयन हो जाएंगे जलड़ी तूट जाएंगे ठीक है अगला देखो यहां परस नबर 7 क्या गएड़ा है कि स्वस्त आख के लिए दूर विंद होता है एक मनुष्य है जिसका आख विलकुल स्वस्त है इसमें जितने भी important question है वही मैंने लिया है ठीक है और अब आप लोग ध्यान से पढ़ना बोड़ेंचाम बहुत जारा नज़् रहा है तो स्वस्त आख के लिए दूर विंद होता है ए आप्षन है 25 cm वी आप्षन है 100 cm C आप्षन है 50 cm D आप्षन है इनफाइनट तो आपके पास 4 आप्षन है अब आप लोग गेस कर सकते हो कौन सा सही हो सकता है लेकिन आपनों यार्टकना अगर दूर विंद की बात की सब्सक्राइब करेंगे ऐगा और आपका आख विल्कुल सवस्त है तो इन्फाइनाइट विल्कुल सही होगा कोई अगर दोस नहीं है तो आप बहुत दूर तक देख सकते हो तो इसलिए इन्फाइनाइट करेक्ट है ठीक है अगला विध्दु धारा का ऐसा ही मातरक क्या ह होता है विद्धुधारा का ऐसा ही मात्रक आपको पता होगा विद्धुधारा का मात्रक मैंने आपको कई बार पढ़ाया है चैप्टर में भी पढ़ाया है तो विद्धुधारा का जब ताजा दूद होता है तो उसका पियच मान जो होता है वो 6 होता है लेकिन दही बन जाने पर इसके पियच मान में क्या परिवर्तन होगा उत्तर दीजी मैं आपको एक बार समझा देता हूं दूसरे तरीके से एक होता है दूद और एक होता है दही ठीक है दूद से दही ब अब अगर आप लोग सोचो अगर खटापन आ गया तो मतलब अमल की महत्रा आ गई और अमल का जो पियचमान होता है साथ से कम होता है, मतलब कम हो जाएगा, एक बात अगर ना मीठा से खटा हो जाना, यानि कि अमल में कमी होना, मतलब सोचो पियचमान में कमी होना, क्योंकि पिएचमान में अगर जितनी कमी होगी उतना जादा उसका खटापन बढ़ता चला जाएगा इतना याद रखना थोड़ा सा माइंड अपना गुरो करो और सोचो अगर हम अमल का पिएचमान दो है तो बहुत जादा खटा होगा उसे हम खा नहीं सकते जल्दी ऐसे बहुत जा पिएचमान 6 होता है या आपको पता चल गया प्रंदु दही बन जाने पर इसके पिएचमान में कमी होगी मैंने इक बताया नी कमी होगी क्यों होगी यह तो आपको पता चल गया होगा क्योंकि इसकी अमलिये प्राकिरत बढ़ जाएगी क्योंकि इसका खटा पन बढ़ जा कि ताजा दुध मीटा होता सात से कम यहां कि लगभग पाँस के करीब 40 अब एसाहिए खता होगाbn तो यहां पो यह समझ में आगया कूश्य इसलिए मैंने सूचा हैं यहां को बताया जाए यंसी EIT का बहुत जादा important question है, इसलिए मैंने आपके साथ share किया है, तो जरूर याद कर लेना बहुत जादा important है, ठीक है, तो अगला question देखो यहाँ, बहुत जादा important question आ चुका है, यह आपके लिए very important है, आपके board exam के लिए भी, और आपके लिए भी, क्योंकि आपके board exam में जितना अच्छा आप लिखोगे उतना जादा आपको number मिलेगा, देखो, यहाँ लिखावा है धमनी और सिरा में अंतर, यह question अंतर वाला, एक टो DNA, RNA में अंतर आता है, एक धमनी तथा सिरा में अंतर आता है, और एक लाइंगी तथा लाइंगी जन में अंतर आता है, मैं आपको बता दू, इतने अंतर आपसे पूछा जाते हैं, लेकिन आज सबसे important अंतर की बात करूँगा, आपको बता चल गया है कि इतने साथ important अंतर है, difference, पूछे जाते हैं, ठीक है, तो अब हम लोग discuss करेंगे धमनी तथा सिरा में अंतर, तो सबसे बला आप धमनी एक तरह फैडिंग डाल दो, फिर इसके लेकर एक बढ़हा सा लाइन कीचो, फिर सिरा हैडिंग डाल दो, धमनी और सिरा फैडिंग डालने के बार एक एक point बताता हूं, पहला point, इसमें रुधिर हिर्दे से अंगो की और बैता है, जो धमनी होता है, इसमें रुधिर हिर्दे स अंगो की और बैता है मनलब हिर्दे से आता है और अंगो की और बैता है लेकिन सीरा में क्या होता है इसमें रुधिर अंगो से हिर्दे की और बैता है उल्टा है ठोड़ा सा आपको अपोजिट समझना है इसमें क्या होता है रुधिर हिर्दे से अंगो की और बैता है इसमें हिर्दे से अंगो की हो, बस इतना आपको difference है, बस पहला point हो गया, दूसरा, इसकी दिवारे अतरधिक मोटी तथा लचीली होती है, और इसकी दिवारे अतरधिक पतली वा कमलचीली होती है, मैंने कहा है, एक यारकरो, तो दूसरा आटोमेटिक याद हो जाएगा क्योंकि इसमें आपको पता चला कि इसकी दिवारे जो होती है अत्तधिक मोटी होती है तो इनकी दिवारे अत्तधिक पतली होती है यह जादा लचीली होती है यह कम लचीली होती है तीसरा ये खाली होने पर नहीं पिचकती हैं और ये खाली होने पर पिचक जाती हैं पिचकने का अर्थे गुबाड़ा जैसे खाली होने पर पिचक जाता है लेकिन ये जो होती है ये धमनी जो होता है ये खाली होने पर नहीं पिचकती और ये क्या होते हैं पिचक जाते हैं स किसके रंग जो होते लाल या नीले बाएगनी रंगा होता है उसलिए मैंने आपको फ़र ही डिक्ष्टोस किया है अगला कुश्टी देखो अठलगतिय का तीसरा कुश्टी कि लिंग सहलंगनता से संबंधित की नहीं दो बिमारियों का नाम लिखो लिंग सहलंगनता ये कौन सा रोग है ये बहुत भयानक रोग होता है ठीक है तो लिंग सहलंगनता से संबंधित आप दोनों रोग समझे लो पर एक हीमोफीलिया नमबर दू वड़ांधता हीमोफीलिया जब आपका कहीं भी आपके सरीर में कट जाये तो खुन बहना बंद नहीं होता वड़ांधता लाल और हरे रंग में विभीद नहीं कर पाते हैं ठीक है इसलिए जो वड़ांधता से रोग से पिड़ित होते हैं उ इस्क्रस करता हूं कुष्ण नमर फूर कि नेतर की समंझमजन शम्ता से क्या पराय है तो यहां उत्तर समझ लो कि नेतरकी वह छम्ता जिसके कारण वह अपनी फोकसे दूड़ी को समायोजित करके निकट तथा दूरस्त वस्तों को फोकसित कर लेता है नेत्र की समंझन छेलाइन है जाहे दूर ऊश्त रखी हूं और चाहे नजदीक वस्त रखी हूं उसको मलब फोकस हिए देख लेता है देख लेता है अच्छे से तो नेत्र की शमंझन छेलाती af कितनी आपकी नेतर की छमता है यही चीज है तेखने की कितनी दूर तक आप देख सकते हूं बस यहां आपको समझ में आ गया अब आओ हम लोग नूमेरिकल भी स्वाल्व करते हैं ठीक है नूमेरिकल भी आपको समझ में आएगा देखो हर एक चीज आपको समझ में आएगा य इस पर questions भी आते हैं यहां आपका एसास यहां कुछ question में और दिया है sign 49 degree का मान दिया हुआ 0.75 यह दिया हुआ वाई तो फिर हम लोग इसे solve भी कर लेते हैं लिखा हुआ है एक prism का कोन साथ degree तथा अलपतम बिचलन कोन 38 degree है तो प्रिजम के पदार्थ का अपवरतना के क्यात कीजिए बढ़िया question है इसमें देखो प्रिजम का कोड यानि कि प्रिजम का कोड को हम लोग दिया है यानि कि A प्रिजम का कोड को 60 degree एक से दिनोट करते हैं और फर यहां दिया हुआ अलपतम बिचलन कोड यानि कि देल M देल M देल M दिया हुआ है 38 degree और यहां हमें अपवरतना गयानि कि यन की गरना करनी है तो यहां अब आप लोग समझ लो N वराबर होता है साइन A प्लस देल यम बटे 2 ठीक है और फिर आपको नीचे दिया हुआ है साइन A वटे 2 अब यहां देखो भाई अब आपको अपना टेकनिक लगाना है जो जो दिया हुआ है उसे मान रख दो A का मान है 70 degree और पलस इसका डेल M का मान है 38 degree और वटे 2 ठीक है अब अगर आप इसे स्वाल करोगे तो इसमें भी कुछ नहीं है यह दोनों जूड जाए जैसे यह है और यह है तो वैसे अगर आप इन दोनों को जोड ले हुए जोड़ोगे तो कितना आएगा 8 एंड यह 8 हो गया एंड यह 9 हो गया अगर आप इसे 2 से कट करोगे तो 2 चोगाट दोनों यहां यह 9 जाएगा ठीक है इसे जोड़ो फिर 2 से डिवाइट कर लो आजाएगा और यह आएगा साइन 30 डिगरी तो कि इसे कट करोगे 30 होगा ठीक है अब यहाँ इसलिए साइन 49 कमान दे दिया गया है 0.75 ठीक है 0.75 एंड इसका मान होता है 1 बटे 2 क्या होता है 1 बटे 2 अब 1 बटे 2 है तो बच्चा पारती इसमें यह मल्टिप्लाई हो जाएगा इसमें यह मल्टिप्लाई हो जाएगा और यह हो जाएगा 1.5 यही आपका एंसर आजाएगा यहन कमान यही आजाएगा बद छोटा सा कुश्चन था कुछ है था नहीं के वल यह सूतर आप थोड़ा सा हाइलाइट करके याद कर लेना थोड़ा और यहां तक कर लोगी है तो यह था आज का हमारा बखुर जारा वी आएंप साइंस का कुश भूलो ना क्योंकि यह कुश्चन्स आपकी बोड़ एक्जाम में 100% आते हैं और आते रहेंगे ठीक है इतिहास गवाँ है कि बोड़ एक्जाम में इंपोर्टेंट कुश्चन्स यह आते हैं तो वीडियो को लाइक करके सेयर कर देना अपने फ्रेंस के साथ चानल पने आए